हेलो दोस्तो वेलकम टू डैश्बोर्ट गुरू ये है यामाहा फसीनो 125 PS6 और ये आ गया है 2021 में एक नए अवतार में और लुक में आज हम इसी स्कूटर के बारे में डिटेल में बात करेंगे तो दोस्तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा डैश्बोर्ट गुरू को अगर आप बाइक और स्कूटर का रिव्यू पसंद करते हो और अगर आप कोई नई बाइक या स्कूटर लेना चाहते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिजाइन के बारे में फसीनो एक रेट्रो लुकिंग स्कूटर है ये पहले भी रेट्रो लुक में आता था बट 2021 में कमपनी ने इसमें काफी और बदलाव किये हैं इसमें आपको सबसे ज़्यादा बारा मैट और ग्लोसी कलर का उप्शन मिल जाता है जिनकी बात हम इस वीडियो में आगे करेंगे इसके हेड्लैम्प की बात करें तो ये एक बीक की तरह दिखता है और इसके चारो तरफ ब्लैक कलर का ग्लोसी प्रोटेक्शन दिया गया है हाला कि इसमें आपको LED लाइट देखने को नहीं मिलती है इसमें आपको हेलेजन लैम्प ही देखने को मिलता है लेकिन मैं कहूंगा नाइट में इसका जो विजन है वो काफी अच्छा रहता है अगर आप नीचे इसका एपरंट देखे तो आपको इसमें डूल टोन कलर मिल जाता है इसके इंडिकेटर इस एपरंट के अंदर ही माउंटेड है जो कि इसकी स्टाइलिंग को और ज़्यादा एनहेंस करते हैं मैट और ग्लोसी का कंबिनेशन मुझे परसनली बहुत ही अच्छा लगता है फ्रंट का जो मटगार्ड है उसको छोड़ कर ये पूरा स्कूटर ही फाइबर का है इसके रियर लाइट का लुक ये उरोपियन स्कूटर से मिलता जुलता है आप मुझे कमेंट करके बताईएगा कि आपको इसकी लाइट का लुक कैसा लगा फ्रंट में आपको 12 इंच का टायर मिल जाता है जो की अलोई वील के साथ आता है और मैं कहूंगा ये एक अच्छा एडिशन है इसमें आपको डिस्क ब्रेकिंग मिलती है UBS मतलब यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम के साथ इसका फ्रंट सस्पेंशन टेलिस्कोपिक है हाला कि ये स्कूटर एक रेट्रो लुकिंग स्कूटर है बट इसमें आपको क्रोम का इस्टमाल थोड़ा कम ही मिलेगा रियर में आपको 10 इंच का टायर मिल जाता है ज़्यादातर स्कूटर में आपको ये ही टायर उप्शन मिलते हैं फ्रेंट में 12 और बैक में 10 इंच का बट जो टीवियस एंट टोर काता है उसमें आपको दोनों ही 12 इंच के टायर मिलते हैं इस स्कूटर में आपको काफी वाइड सीट मिलती है जो की राइडर और पिलियन राइडर के लिए काफी कमफर्टेबल है सीट को ओपन करने के लिए आपको की निकालने की जुरूरत नहीं पड़ती उसके अलावा सीट के नीचे आपको काफी डीसेंट सा स्टोरेज देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आप अपना हेलमेट और काफी समान रख सकते हो सीट के नीचे ही आपको फ्यूल टैंक मिलता है जो की 5.2 लीटर का है यहां मैं कहूंगा कि ये एक बहुत पुराना ओप्शन है बहुत सारे स्कूटर्स में आजकल भार की तरफ आपको फ्यूल फिलर कैप मिलता है इसका नुकसान बस यही होता है कि जब आप फ्यूल भरवाने जाते हो तो आपको सीट ओपन करनी पड़ती है और स्कूटर से नीचे उतरना पड़ता है और एक बात सीट के नीचे आपको एमेरजनसी लाइट और मोबाइल चारजिंग पोर्ट नहीं मिलता है जो की एड किया जा सकता था जो इसका मीटर कंसोल है वो एनलोग मीटर है जो इसमें स्विचेस की क्वालिटी यूज की गई है वो भी काफी अच्छी है राइट साइड के टोप में जो बटन आप देख रहे हैं इसको अगर आप ओन रखते हो और ट्राफिक में अगर आप फसे हुए हो तो ये ओन रहनी की वज़े से आपका स्कूटर अपने आप ओफ हो जाएगा और जैसे ही आप एसकलेटर इसके अंदर दोगे तो स्कूटर का इंजन अपने आप स्टार्ट हो जाएगा आप इस option को अगर नहीं चाहते हो तो आप इस बटन को off कर सकते हो प्राइस बताने से पहले मैं एक बत क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो प्राइस अब मैं बताने जा रहा हूँ वो इसका दिल्ली का on road प्राइस होगा हो सकता है कि आपके state में इसका price एक दो हजार उपर या नीचे हो आप मुझे comment करके पूश सकते हैं कि आपके state में इसका क्या price है इसके market में चार variant आते है Drum, DLX Drum, Disc और DLX Disc तो start करते हैं Drum का जो price है वो 83,872 रुपीज है जो DLX Drum model है उसका price है 84,975 रुपीज जो disc model है उसका price है 86,630 रुपीज जो DLX Disc model है उसका price है 87,731 रुपीज color की बात करें तो आपको 12 color option मिलते हैं market में आपको किसी भी scooter में 12 color option नहीं देखने को मिलते हैं इसमें cyan blue, black, matte blue, suvee copper, dark matte blue, black, cyan blue, matte blue, red, yellow, dark matte blue, suvee copper और जो color आप देख रहे हैं वो suvee copper matte color है जो की personally मुझे बहुत ही अच्छा लगता है आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा कि आपको इसका ये वाला color कैसा लगता है अगर हम यहां engine power और torque output की बात करें तो आपको इसमें मिलता है 125 cc का BS6 air cooled engine जो की 8.2 bhp की power generate करता है 600 rpm और 9.75 nm का torque देता है 5000 rpm एक और खास बात मैं बताना चाहूंगा कि इसका जो weight है वो काफी कम है मतलब 99 kg का ये scooter है जिसकी वजह से आपको अच्छी performance और handling मिलती है तो दोस्तों ये था हमारा आज का video Yamaha fascino 125 PS6 पर अगर आपका कोई भी question या comment है तो आप हमें बता सकते हैं मैं उसका तुरंत जवाब दूगा और आपसे एक request करना चाहूंगा कि अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो इसको share, like और subscribe ज़रूर करें Thank you